आज मैं डेढ़ दो साल के बच्चे के लिए पजामी बनाऊंगी और ये पजामी मैं बचे हुए कपड़े से बना रही हूँ और इस कपड़े को मैंने डबल कर लिया है। इस डबल कपड़े को हम एक और बार ऐसे फोल्ड कर लेंगे। सबसे पहले हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे। ये निशान मैं इलास्टिक डालने के लिए लगा रही हूँ। इसमें मैं आधा इंच चौड़ी इलास्टिक डालूंगी। अगर आप ज़्यादा इंच चौड़ी इलास्टिक डालती हैं तो आप उसी हिसाब से निशान लगाएं। अब हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। ये हमने इलास्टिक डालने के लिए छोड़ दिया। अब यहाँ से लंबाई नापेंगे तो हम तैयार लंबाई सत्रह इंच की रखेंगे और एक इंच इसमें नीचे फोल्डिंग के लिए रखेंगे। तो हम अठारह इंच ये कपड़ा ले लेंगे और बाकी कपड़े को कट कर देंगे। ये कपड़ा मैंने कट कर दिया है। अब हम कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो कमर के लिए निशान हम साढ़े छः इंच पे लगाएंगे। आप बच्चे की कमर का नाप लेके और उसका चौथाई भाग लेके उसमें डेढ़ या दो इंच कपड़ा एक्स्ट्रा ले सकती हैं। अब हम आसन के लिए निशान लगाएंगे। तो आसन हम यहाँ से नापेंगे। आसन के लिए हम आठ इंच पर निशान लगाएंगे और ये तैयार आसन हमारा साढ़े सात इंच का हो जाएगा। इसमें से आधा इंच सिलाई में चला जाएगा। कमर के लिए हमने कपड़ा साढ़े छः इंच लिया है, तो यहाँ पे हम एक या डेढ़ इंच बढ़ा के कपड़ा लेंगे आगे की साइड में। हम ये साढ़े सात इंच पर निशान लगा देंगे और यहाँ से गोलाई देंगे इसकी। यहाँ पे मोहरी लेंगे हम पाँच इंच की, इसमें एक इंच सिलाई के लिए रखेंगे। ये छः इंच पे हम निशान लगा देंगे। अब इस निशान से इस निशान को मिला देंगे। अब यहीं से कटिंग कर देंगे। अब हम आसन जोड़ेंगे। उसके लिए मैंने एक पर्दे को ऐसे सीधा बिछा लिया है, उसके ऊपर दूसरे पर्दे को ऐसे उल्टा बिछा देंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा देंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा देंगे और दोनों साइड का आसन जोड़ देंगे। ये मैंने दोनों साइड में सिलाई लगा के आसन जोड़ दिए हैं। अब हम नीचे मोहरी की साइड में सिलाई लगाएंगे। हम इसको ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे दोनों पैर की मोहरी पर। ये मैंने सिलाई लगा दी है दोनों साइड में। अब हम इसको ऐसे खोल लेंगे।
अब हम यहाँ से लेके ऐसे करके सिलाई लगा देंगे यहाँ तक। ये मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा दी है। अब हम इलास्टिक डालने के लिए ऐसे फोल्ड कर लेंगे, एक बार ऐसे मोड़ेंगे और इसको ऐसे फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। ये मैंने फोल्ड करके सिलाई लगा दी है और इलास्टिक डालने के लिए थोड़ी सी जगह छोड़ दी है। अब इसमें मैं इलास्टिक डाल दूँगी। ये इलास्टिक मैंने चौदह इंच लंबी ली है। आप अपने बच्चे की कमर से तीन या चार इंच कम इलास्टिक डाल सकती हैं। मैंने इसमें इलास्टिक डाल दी है। अब मैं इस खुली हुई जगह को सिल दूँगी और इसको सीधा कर लूँगी। पजामी बन के तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।